आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिष्टी दही की रेसिपी। मैक्सिमम लोगों को लगता है कि मिष्टी दही बनाना बहुत ही मुश्किल है और हम हमेशा इसे बाहर से ख़रीद करके लाते हैं, तो यकीन मानिए इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपने इस डिश को ट्राई नहीं किया है तो एक बार इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इस रेसिपी को हम बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं।
mishti doi के लिए सबसे पहले हम हंकट तैयार करेंगे। एक बर्तन में हम छन्नी लगाएंगे, उसके ऊपर हम सूती कपड़ा डाल देंगे। अब यहाँ पे हमने 100 ग्राम दही ले लिया है। इसे हम सूती कपड़े में डाल करके मोड़ते हुए इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। इस तरीके से आप इसे घुमाते हुए इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लें। जितना पानी निकल जाए उतना ठीक है, नहीं तो आप इसे छन्नी में रख करके आधे से एक घंटे आप इसे रख दें। तब तक चलते हैं आगे की प्रोसेस पे। एक बर्तन में हम यहाँ पे एक लीटर फुल क्रीम दूध गर्म कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमने दूध इसमें डाल दिया है। अब इसे चलाते हुए इसमें उबाल आने देते हैं। ये आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुकी है। इसे हम इस तरीके से चलाते हुए गाढ़ा कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने आधी कप चीनी इसमें डाल दिया है। इसे भी हम दूध में अच्छे से कर देंगे मिक्स। जैसे जैसे चीनी पिघलेगी ना, वैसे वैसे दूध थोड़ी पतली हो जाएगी, इसलिए हम इसे चलाते हुए थोड़ा गाढ़ा कर लेंगे। इस तरीके से आप चलाते जाएं और इसे गाढ़ा करते जाएं। ये आप देख सकते हैं दूध ऑलमोस्ट गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए, इसी तरीके से हम इसे गाढ़ा कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं दूध गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसे साइड करते हैं। गैस पे अब हम एक पैन रखेंगे, उसमें हम आधी कप चीनी डाल देंगे कैरमलाइज करने के लिए। आधी कप हमने दूध में ऐड किया था, आधी कप यहाँ पे हमने इसमें कैरमलाइज करने के लिए डाला हुआ है। टोटल हमने यहाँ पे एक कप चीनी का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे चलाते हुए इसे हम पिघलने देते हैं। ये देखिए, इसमें हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। चलाते हुए इसे आप कैरमलाइज कर लें। और ये देखिए चीनी कैरमलाइज हो चुकी है। इस तरीके से एक से दो मिनट हम इसे इसी तरीके से चलाते जाएंगे। और ये आप देख सकते हैं हमने इसे एक से दो मिनट इसे चला लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, वो जो दूध हमने उबाल के रखा हुआ था ना, उसे हम इसमें डालते जाएंगे। करची की हेल्प से आप इसमें दूध डालते जाएं। धीरे धीरे करके आप इसमें दूध डालते जाएं, इकट्ठा दूध ना डालें, क्योंकि जब हम इसमें दूध डालेंगे ना तो ये जो चीनी है ना कैरमलाइज वाली, वो थोड़ी जम जाएगी, तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। जैसे जैसे ये गर्म होगी वैसे वैसे ये पिघलती जाएगी। ये आप देख सकते हैं चीनी भी अच्छे से पिघल चुकी है। सारे दूध को हम इकट्ठा इसमें ऐड कर देते हैं और इसे चलाते हुए अच्छे से हम कर देंगे मिक्स। अब हम इसे थोड़ा गाढ़ा कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से आप चलाते हुए इसे थोड़ा गाढ़ा कर ले। अब हम इसमें थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से चलाते हुए इसे गाढ़ा करते जाए। अब हम इसमें थोड़ा और गाढ़ा कर लेंगे। ऑलमोस्ट ये गाढ़ी हो चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। दूध ठंडी हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसे साइड करते हैं और हंकट को देख लेते हैं। इसे अब हम इस तरीके से कपड़े से निकाल लेंगे। ये देखिए हंकट कितने अच्छे से तैयार हुई है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे ना, एक मिक्सर से इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे जब तक कि ये दही बिल्कुल ही स्मूथ ना हो जाए। इस तरीके से आप करते हुए दही को स्मूथ कर ले। और ये देखिए दही बिल्कुल ही स्मूथ हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे ना, वो जो दूध है ना, इस दही में हम करची की हेल्प से थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से डालते हुए इसे मिक्स करते जाए। ये देखिए जैसे जैसे आप इसमें दूध डालते जाएंगे ना, तो ये वैस-, वैसे वैसे गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। ये देखिए अब हम क्या करेंगे ना, ये, ये जो बर्तन है ना, ये थोड़ी छोटी है, मैं इसमें ही सारा दही ऐड कर देती हूँ। उसके बाद मैं इसे, इसे इस तरीके से मिक्स करती जाऊंगी। इस तरीके से चलाते हुए आप इसे मिक्स कर लें। फिर से मैं इसे मिक्सर की हेल्प से ही इसे मिक्स कर रही हूँ। इससे क्या होगी ना कि जो भी लम्स होंगे ना वो हट जाएगी। इसी तरीके से आप मिक्स करते जाएं। ये देखिए आप इसका टेक्सचर देखिए, ये कितनी गाढ़ी हो चुकी है। अब यहाँ पे हमने तीन मिट्टी का बर्तन ले लिया है। इसमें अब हम दही सेट होने के लिए रख देंगे। दूध थोड़ा-थोड़ा इसमें डालते जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए आप चाहे तो स्टील के बर्तन में भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हमने फॉइल पेपर लिया है, इसे अब हम इसमें मिट्टी के बर्तन में लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से आप लगा दें। तीनों ही बर्तन में हम इसे अच्छी तरीके से लगा देंगे। और ये लीजिए हमने इसमें लगा दिया है। अब हम इसे सेट होने के लिए ओवरनाइट रख देंगे या सात से आठ घंटे के लिए। अब हम इसे सेट होने के लिए इसे रख देते हैं। उसके बाद हम आपसे मिलते हैं।
इसे ओवरनाइट सेट होने के लिए रख दी थी। ये हमारी मिष्टी दही बन के तैयार है दुकान जैसी। अब आप इसे किसी भी डायरेक्शन में घुमाएं, ये एकदम प्रॉपर तरीके से सेट हुई है। ये हमारी दुकान जैसी मिष्टी दही बन के तैयार है। अब मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से ये सेट हुई है। आप इसे कुल्हड़ में भी सर्व कर सकते हैं और या आप इसे इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे फ्रिज में तीन से चार दिन ईज़िली इसे खा सकते हैं। इसे भी मैं आपको काट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से सेट हुई है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.